और अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में मंत्री रहे subhash maharia को अपने पाले में लेकर मोर्चा लेने की तैयारी कर ली है। लक्ष्मणगढ़ के अलावा दांतारामगढ़ सीट पर भी subhash maharia के चुनाव लड़ने की संभावना है। यहाँ पर अस्सी हज़ार जाट, पैंसठ हज़ार कुमावत, पैंतालीस हज़ार एस सी एस टी, पच्चीस हज़ार ब्राह्मण और करीब चौबीस हज़ार राजपूत वोट हैं। पिछली बार भाजपा की सुनीता जाखड़ चुनाव हार गई थी। सुनीता जाखड़ इस बार फिर से सबसे बड़े दावेदार हैं। महादेव सिंह खंडेला ने अधिक उम्र का हवाला देकर चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। शेखावत ने पार्टी से खुद चुनाव नहीं लड़ने और अपने बेटे को टिकट देने की गुहार लगाई है। पार्टी यदि खर्रा को टिकट नहीं देकर उम्मीदवार बदलेगी तो फिर करमवीर घोसलिया सबसे मजबूत उम्मीदवार हो सकते हैं। बलदेव सिंह जिले में संघ के सबसे कर्तव्यनिष्ठ नेताओं में शुमार होते हैं। नमस्कार, मैं रामगोपाल जाट और आप देख रहे हैं Siyasi Bharat. राजस्थान विधानसभा चुनाव में भाजपा कांग्रेस के अलावा लंबे समय से वाम दलों का बड़ा हस्तक्षेप रहा है। हालांकि वाम दल केवल सीकर जिले तक सिमटे हुए हैं। यहाँ की कल्याण कॉलेज एसएफआई का राजस्थान में गढ़ माना जाता है। यहीं से पढ़े और राजनीति में आगे बढ़े नेता कांग्रेस और वाम दलों को लीड कर रहे हैं। खास बात यह है कि सीकर वह जिला है जहां पर आज की तारीख में न केवल शिक्षा के सबसे बड़े संस्थान तेजी से पांव पसार रहे हैं, बल्कि बेखौफ अपराध में भी इस जिले का नाम बहुत ऊपर रहता है। जिले की खास बात यह भी है कि यहीं की लक्ष्मणगढ़ सीट से लगातार तीन बार विधायक बनकर govind singh Dotasra कांग्रेस की कमान संभाल रहे हैं। जिले को संभाग बना दिया गया है, लेकिन इसके बाद भी प्रशासनिक सुविधाओं में खास बदलाव नहीं आया है। सीकर में आठ विधानसभा सीटें हैं, जिसमें सात सीट कांग्रेस और एक सीट कांग्रेस समर्थक निर्दलीय के खाते में है। यानी भाजपा का यहां पर एक भी विधायक नहीं है। इस वजह से भाजपा ने सीकर में पुराने भाजपाई और अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में मंत्री रहे subhash maharia को अपने पाले में लेकर मोर्चा लेने की तैयारी कर ली है। माना जा रहा है कि विधानसभा चुनाव में subhash maharia भाजपा की ओर से लक्ष्मणगढ़ सीट से मैदान में उतरेंगे, जहां से अभी govind singh Dotasra विधायक हैं। इस सीट पर डोटासरा ने पहला चुनाव दो हज़ार आठ में लड़ा, तब बेहद कम अंतराल से जीते थे, लेकिन उसके बाद उनका वर्चस्व बढ़ता जा रहा है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि दोनों कद्दावर नेताओं में जनता किस पर ज़्यादा भरोसा करती है। subhash maharia ने दावा दो सीटों से ठोक रखा है। लक्ष्मणगढ़ के अलावा दांतारामगढ़ सीट पर भी subhash maharia के चुनाव लड़ने की संभावना है। बताया जाता है कि महरिया ने पार्टी को दोनों में से किसी एक सीट पर चुनाव लड़ाने का आग्रह किया है। महरिया के अलावा दांतारामगढ़ से भाजपा में प्रभु सिंह, सुभाष भारतीय, हरिकिशन खींचड़ और पवन पुजारी भी दावा कर रहे हैं। सीट पर जातिगत समीकरण पूरी तरह से महरिया के पक्ष में है। यहाँ पर अस्सी हज़ार जाट, पैंसठ हज़ार कुमावत, पैंतालीस हज़ार एस सी एस टी, पच्चीस हज़ार ब्राह्मण और करीब चौबीस हज़ार राजपूत वोट हैं।
यदि इस सीट पर जाट समाज के नेता को टिकट नहीं दिया जाता है तो फिर कुमावत को टिकट मिलेगा। ऐसे में सुभाष भारतीय का दावा सबसे मजबूत होता है। सुभाष भारतीय एबीवीपी, युवा मोर्चा, भाजपा और संघ में अच्छी पकड़ रखते हैं। युवा होने के कारण पार्टी उन पर दांव खेल सकती है। भाजपा इस सीट को कभी नहीं जीत पाई है। इस वजह से उम्मीदवार का चयन जातिगत समीकरण के साथ ही किया जाएगा। दूसरी विधानसभा सीट सीकर है, जहां से अभी कांग्रेस के राजेंद्र पारिक विधायक हैं। राजेंद्र पारिक को अशोक गहलोत सरकार में मंत्री नहीं बनने की कसक साफ दिखाई देती है। क्षेत्र की जनता भी मानती है कि पारिक को मंत्री बनाया जाना चाहिए था, लेकिन सीपी जोशी की अनुपस्थिति में विधानसभा अध्यक्ष की सीट पर सभापति बनकर मंत्रियों को हड़काकर ही राजेंद्र पारिक ने अपने मन की हसरत पूरी की है। इस सीट पर भाजपा के हारे हुए रतन जलदारी फिर से दावेदार हैं। इसके अलावा पार्टी के जिला उपाध्यक्ष राजकुमार जोशी, एबीवीपी के पूर्व प्रांत संगठन मंत्री अर्जुन तिवारी, ताराचंद धायल, कमल सिखवाल भी प्रमुख दावा कर रहे हैं। रतन जलदारी 2013 में यहाँ विधायक थे। घनश्याम तिवारी भी यहाँ से दो बार विधायक रह चुके हैं। सीकर हमेशा से जातिगत समीकरण के कारण ब्राह्मण सीट मानी जाती है। govind singh Dotasra के सामने भाजपा तीन बार मात खा चुकी है, इसलिए लक्ष्मणगढ़ सीट पर चुनाव सोच समझकर करना होगा। यहाँ पर सबसे बड़े दावेदार subhash maharia है। यदि उनको टिकट नहीं दिया जाता है तो भाजपा किसान मोर्चा के पूर्व प्रदेशाध्यक्ष हरिराम रेणवा दूसरे सबसे बड़े दावेदार हैं। साथ ही जिला अध्यक्ष इंदिरा चौधरी भी टिकट की बड़े दावेदार हैं। इनके अलावा दिनेश जोशी भी टिकट मांग रहे हैं। दिनेश जोशी दो बार चुनाव हार चुके हैं, जबकि एक बार भाजपा के टिकट पर subhash maharia भी यहां से चुनाव हार चुके हैं। बाद में टिकट नहीं देने से नाराज होकर subhash maharia कांग्रेस में चले गए थे, जहां से इस साल भाजपा में वापसी की है। सीकर जिले की ये सीट भी जाट बाहुल्य है। इसी तरह से फतेहपुर विधानसभा से इस समय कांग्रेस के हाकम अली विधायक हैं। बीते 30 साल से भाजपा यहां नहीं जीत पाई है। आखिरी बार उन्नीस सौ तिरानवे में भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार यहां से जीता था। पिछली बार भाजपा की सुनीता जाखड़ चुनाव हार गई थी। सुनीता जाखड़ इस बार फिर से सबसे बड़े दावेदार हैं। दूसरे नंबर पर सरोज कड़वासरा भी दावा कर रही हैं। सरोज इस समय जिला मंत्री हैं। इंदिरा चौधरी को यदि लक्ष्मणगढ़ सीट से टिकट नहीं मिला तो फतेहपुर से मिल सकता है। साथ ही मधुसूदन भिंडा और महावीर बोध जोसर भी दावा ठोक रहे हैं। इस सीट पर सबसे अधिक जाट, फिर मुस्लिम और फिर ब्राह्मण मतदाता हैं। उदयपुर वाटी से लगती सीकर जिले की खंडेला विधानसभा सीट पर निर्दलीय महादेव सिंह खंडेला विधायक हैं। महादेव सिंह खंडेला ने अधिक उम्र का हवाला देकर चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। उन्होंने अपने बेटे के लिए टिकट मांगा है। भाजपा की ओर से यहां पर पूर्व विधायक बंशीधर बाजिया सबसे बड़े दावेदार हैं। इसके साथ ही पार्टी के पूर्व जिला महामंत्री बलदेव सिंह खंडेला अपने लंबे अनुभव और संघ पृष्ठभूमि के कारण दूसरे सबसे तगड़े दावेदार हैं।
बलदेव सिंह जिले में संघ के सबसे कर्तव्यनिष्ठ नेताओं में शुमार होते हैं। तीसरे नंबर पर जिला कार्यकारिणी सदस्य महेंद्र धायल भाजपा से टिकट मांग रहे हैं। झाबर सिंह खर्रा के नाम से भाजपा के लिए सीकर में बड़ी सीट मानी जाने वाली श्री माधोपुर से अभी पूर्व विधानसभा अध्यक्ष दीपेंद्र सिंह शेखावत कांग्रेस के विधायक हैं। शेखावत ने पार्टी से खुद चुनाव नहीं लड़ने और अपने बेटे को टिकट देने की गुहार लगाई है। इसके कारण कांग्रेस के खिलाफ यहां पर माहौल भी है। झाबर सिंह खर्रा इस बार भी टिकट के सबसे बड़े दावेदार हैं। ये सीट भी जाट बाहुल्य है। खर्रा के अलावा श्याम चौधरी और करमवीर घोसलिया भी टिकट का दावा ठोक रहे हैं। पार्टी यदि खर्रा को टिकट नहीं देकर उम्मीदवार बदलेगी तो फिर करमवीर घोसलिया सबसे मजबूत उम्मीदवार हो सकते हैं। नीम का थाना सीट से अभी कांग्रेस के सुरेश मोदी विधायक हैं। यहाँ पर मतदाताओं में सबसे अधिक बढ़िया हैं। इसके अलावा गुर्जर और राजपूत बड़ी आबादी है। भाजपा के पूर्व विधायक प्रेम सिंह बाजौर फिर से टिकट मांग रहे हैं। पिछली बार वह चुनाव हार गए थे। साथ ही भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष विष्णु चेतानी भी टिकट का दावा कर रहे हैं। भाजपा के नव मतदाता अभियान के संयोजक राजेश गुजर भी टिकट मांग रहे हैं। पार्टी ने यदि प्रेम सिंह बाजौर की जगह टिकट बदला तो राजेश गुजर सबसे तगड़े दावेदार हैं। सीकर की एकमात्र एससी रिजर्व सीट धोत पर वर्तमान में कांग्रेस के परसराम मोरदिया विधायक हैं। हालांकि मतदाताओं के लिहाज से यहां पर जाट सर्वाधिक हैं। इसके बाद एससी और एसटी मतदाता आते हैं। परसराम मोरदिया पिछले कार्यकाल में अशोक गहलोत के खास हुआ करते थे, लेकिन इस कार्यकाल में उनको कुछ नहीं मिला। उम्र के लिहाज से मोरदिया अब उतने सक्रिय भी नहीं है। भाजपा की ओर से यहां पर 2013 के विधायक जीते गोवर्धन वर्मा सबसे बड़े दावेदार हैं। गोवर्धन के अलावा भजनलाल रोलन दूसरे दावेदार हैं। भजनलाल पूर्व आरटीओ अधिकारी हैं और जिला प्रमुख प्रियंका रोलन के पिता हैं।